मैं जानना चाहूंगा सामाधिक शित्रों में आप काम कर रही हैं आखिर कैसे आपका विधायक के लिए विधायक की दावेदारी के लिए मन बना नुभव आपको है जाना चाहूंगा सामाधिक शित्र में आप काम कर रही है तो कितने पार्टी कारिकरताओं से आपकी मुलाक पर दोस्तों नमस्कार मेरा नाम है संजय वैश्णौन आप देख रहे हैं अप पिपरिया में और पिपरिया मेरे साथ है निश्ठा नागर में डॉक्टर निश्ठा नागर में आप पिछले 12 वर्षों से पिपरिया में चिकित्सा के शेत्र में कारे कर रही हैं सामाजिक शेत्रों में आप निशुलक चिकित्सा सेवा दे रही हैं तमाम जो सामाजिक संगठन है उन्में भी आपका युगदान रहता है और इस बार के विधान सवाद चुनाओं में आप भारती जनता पार्टी की और से विधाय के लिए दावेदारी पेश कर रही है आज की इस चर्चा में हम मैं हम से सवाल पूछेंगे, मैं हम से जाना चाहेंगे कि आखर वो किस उद्देश से दावेदारी पेश कर रही है, क्या कुछ उनका मोटो है, क्या कुछ उनका उद्देश है और किस योजना से वो चुनाओं में उतरेंगी, दावेदारी पेश कर मैं सबसे पहले आपका बहुत-बहुत स्वागत है एंवी टीवी में धन्यवाद आपका बहुत अच्छा लगा कि आप यहां पर आए और डारेक्ट मुझसे मेरे विचार पूछना चाहा आपने क्योंकि प्राया यह होता है कि जो बाहर सुनी-सुनाई बाते होती हैं उस पर कोई लोग चर्चा करने लगते हैं और आप उसका सपस्टी करन नहीं दे सकते आप सुनते रहते हैं सूशल मीडिया आज कल लाइफ में सबकी लाइफ में सोशल मीडिया इतना ज़ाधा एंटर कर चुका है कि सूशल मीडिया पर भी हम देखते हैं बहुत-सारी चीज़े हो से कहना चाहती हूं तो पब्लिक में एक साथ पहुच जाएंगी मैं जानना चाहूंगा सामाधिक शेत्रों में आप काम कर रहे हैं आखिर कैसे आपका विधायक के लिए विधायक की दाविदारी के लिए मन बना मैं कैम्स लगा रही थी, कैम्स लगा है, लोगों ने देखा कुछ संभावना है कि मैडम बहुत अच्छा काम कर रही है, तो बड़े प्लेटफॉर्म पे बहुत अच्छा काम करेंगी, क्योंकि जो सीमित संसादनों में काम किया, उसको देखके जनता ने भी अंदाजा लगा कि अगर बड़ा प्लेटफॉर्म मैडम को मिलता है, तो बहुत अच्छे तरीके से काम करेंगी, और बड़े प्लेटफॉर्म पे बड़ा काम हो जाएगा, आप सिक्षित हैं, आप अनुहव आपको है, जाना चाहूंगा सामाधिक शित्र में आप काम कर रही हैं, तो कितने पार्टी कारे करताओं से आपकी मुलाकात हो चुकी है, और उनके मन की बात आप जान चुकी है, कितनों का आपको समर्थन मिल रहा है? आलगभग सभी पार्टी कारे करताओं से मेरा मिलना हो गया है, कुछ-कुछ ग्राम ऐसे रहे गये हैं, जहां पर कॉंटेक्ट नहीं हो पाया, मिल नहीं पाया जिन से, बाकि प्रायह प्रायह 90 परसेंट कारे करताओं से मैं मिल चुकी हूँ, और सबका बहुत अच्छा response भी है सबका यही सोचना है कि कोई सिक्षित आएगा तो कुछ बैतर विकास हो सकता है और दूसरा यह मैं इस शेत्र के लिए नहीं तो हूँ नहीं तो हर शेत्र के लोग जानते हैं तो कारेकरत बहुत सारे कारेकरत वो ही हैं जो अपने आके डिलिवरी करा चुके हैं तो एक बहुत अच्छा अनुबह होता है जब आप उनसे मिलने जाते हो घर से बच्चे आते हैं अंदर से बाहर निकलते हैं आज जैसे गई थी तो यह आदित हैं आपके यहां पर ही डिलिवरी हुई थी इसकी तो बहुत अच्छा लगता और एक पारिवार एक सा माहौल है सभी कारे करता है उसे मिलने बिल्कुल घर जैसा लगता है और सबका समर्थन है डॉक्टर के रूप में आपकी सेवाएं लिए आपको प्यार दिया समाथ सिवा के शेतर में आपका सहयोग उनको मिला अब उमीद है कि यदि आप विदायक बनती है तो उनका प्यार उनका जो वोट है वो आपको मिलेगा हाँ मुझे पूरी उमीद है कि उनका प्यार आशिरवाद सहयोग और वरिष्ठो कमारदर्शन सब कुछ मुझे मिलेगा भारती जनता पार्टी में आप किस तरह की भूमिका अधा कर रही है भारती जनता पार्टी की बात करें तो उसकी रीती नीती से तो बहुत जादा प्रभावित हुम है क्योंकि मेरे परिवार में एक्चली मेरे पिता जी है दादा जी वो सब इस विचाधारा से ही जुड़े है मतलब भाजपा की जो परीती नीती है उससे बहुत प्रभावित है हमारे पूरा दो तीन पीडियां ही पूरी आप कहना चाहिए तो वो तो एक संसकार में जैसे होता है तो भाजपा रजी बसी है मेरे पती जो थे डॉक्टर मोहन कुमार नागर दुरभागेवाश वो अब हमारे साथ नहीं है कोविट के दरान हमने उने को दिया तो हम दोनों की सोच कुछ मिलती जुलती थी तो डॉक्टर साब का और मेरा यही सोचना था कि हमने बहुत अच्छी डिग्री प्राप्त की है और इस डिग्री का उपयोग समाज के लिए करें क्योंकि डॉक्टर साब अनेस्थेटिस थे में गानेकलोजिस्ट तो बहुत अच्छा होता कि बुपाल में पढ़ाई पूरी करके बुपाल में कोई कोई कॉर्पोरेट हॉस्पिटल जॉइन करके रहते वहीं लेकिन हम लोगों का यह सोचना था कि जो सौ डॉक्टर्स हैं सौ अनेस्थेटिस सौ गानेकलोजिस्ट है भुपाल में हम एड़ाउन होंगे तो क्या प्लस वन हो जाएंगे हंडेट प्लस वन तो वो हार्ली कोई डिफ्रेंस लाएगा तो हमने यह सोचा कि हम एक ऐसे शेत्र को चुने अपने कारे शेत्र के रूप में जो सुविधावी हिन हो उसमें सुविधाएं हम दे सके तो आज से 12-13 साल पहले की बात है जब हम लोग इस शेत्र में आये थे तो यहां ऑपरेश से उसको क्रियानवेद किया ऑपरेशन थेटर चालू किया और उसके बाद से निरंतर यह है कि आज तक यहां पर ऑपरेशन की विवस्ता है जो प्रसुताएं हैं वो अब परिशान नहीं होती यहां ऑपरेशन हो जाते है उनके तो यह सेवा हमारी 12-13 साल से चल रही थी हमन जो नहीं अफोर्ड कर सकते हैं उनको निशुल की हम परामज भी देते थे तो यह प्रती दिन का हमारा नियम था और यह इस तरह से काम चल रहा था हमारा समाज में हम सेवा इस तरह से दे रहे थे और काफी सारी संस्थाएं हैं मतलब पिपरिया की आप बात करें तो पिपर हमारा इतना बड़ा समाज है और इतना समय हम जो देते हैं अभी मैं 44 वर्ष की हो गई हूं आज तक जो भी है अभी तक जब तक पढ़ाई कर रहे थे तब तक हमने समाज से लिया ही लिया है medical education भी government medical college में हुई तो वहां क्या होता है कि government की कितने सारी funds लग जाते हैं हम लोगों पढ़ाने में तो समाज से लिया ही लिया था उसके बाद हम नहीं यह सोचा कि अब हम समाज को लोटाएं भी तो जितना बहुत भी हो सके तो वो चीज़े चल रही थी तो और कोविट के दोरान थोड़ा सा परिशानी हो गई मैं और डॉक्टर साब दोनों संक्रमित हो गए और डॉक्टर साब दुर्भागे नहीं हैं बहारे साथ तो उसके कारण क्या operation theater तो मैं नहीं अकेले संचालित कर सकती एक अनेस्टिस्पी ज़रूरत होती है तो फिर उसके ब तो यहां माहुल समझ में आया कि बहुत जरूरत है शेत्र में पहले तो हम हॉस्पिटल में मरीज देखते थे निश्वल सेवा देते थे लेकिन जब समझ में आया कि शेत्र ऐसा भी है कहीं जहां पर तो लोग आई नहीं सकते हैं हमारे पास तो मैंने यह सुचा अपनी परिया में फिर अचानक से यह चुनाओ लड़ने का और खास्तोर से बीजेपी यहां पर तीन पच्चन परशी से बीजेपी के विधायक है वो अलग बात है कि इस बार थोड़ा सा इंटीन कम में से चल रही है कारिशेत्र जो उमीद थी वो हो नहीं पाया है क्यों आखिर आपको लगा कि मुझे वेदायक की दावेदारी करने चाहिए देखिए ऐसा है यह बहुत सिंपल सा है कि मैंने तो सिंपल कैंप लगाए थे क्योंकि अटेश्मेंट था और हमारा सपना था तो वो सपने में किस तरह से कर पाऊं तो मुझे एक कैंप माध्यम दिखा कि हम सम महिलाएं होती है जो यहां तक नहीं आ सकती तो यह जब मैं करती गई तो मुझे ऐसा नहीं कि खुदी सोचा जनता में से खुदी लोगों ने बोलना शुरू किया कि मैडम जब आप इतना अच्छा कारे कर रहे हो तो क्यों नहीं इस कारे को एक बड़े प्रेटफॉर्म से किया जाए और एडिशनल यह था सपोर्टेव कि यहां की रिजर्व सीट है तो वो एक प्लेस पॉइंट था कि मैडम रिजर्व सीट है हम ऐसी केटिग्री को भी लोग करते हैं तो वो एक था तो लोगों ने यह कहा कि मैडम आप क्यों नहीं ट्राय करती हैं आपका जो नहीं हुआ कि चुनाओ लड़ना है फिर उसके बाद मैंने खुद को एनलाइज किया यह तब नहीं सोचा था मैंने कि मैं चुनाओ लड़ूंगी या दाविदारी प्रस्तुत करूंगी लेकिन काम करती गई और मैंने खुद को एसेस किया पहले लोग पहले पूछ देते क कि आप चुनाओ लड़ा है नहीं कोई चुनाओ लड़ना तो सेवा कर रही 0 2 05 sent कर सकती हूं क्या Assist कुछ भी ले कोई आदमी कुछ भी सोच सकता लेकिन यह सोचने के बाद उसको आप कर भी सकते है आपकी capacity है अप उतने अफर्ट लगा सकते हो के नहीं Sunflower कोगै अने म भी पार्टिसिपेट करना शुरू किया अधर्वाइस तो यह कैम सिंपल कैम से सेवा के हिसाब से तो अब मुझे एक बड़ा प्रेटफॉर्म मिल सकता और मैं इतना दे सकती हूं समाज को जब ही क्या होता एक सामली होती है हॉस्पिटल भी चल रहा था तब भी कर सकते थे आ आपके पास समय काफी सारा रहता है आपकी रिस्पॉंसिबिलिटी थोड़ी सी कम हो जाती है तो वो समय का मैंने का बहुत अच्छा उपियोग हो जाएगा और वो एफेक्टिव रहेगा जब मुझे यह चीज़े समझ में आई लोगों का बहुत समर्थन सायोग मिला तो उ इनको टिकेट दिया जाए बाकी मेरा ऐसा नहीं कि मैं दावेदारी पेश कर रही हूं संगिठन को लगना चाहिए और उनको लगेगा तो वह कहां पर कमी रहे गई पिछले 15 सालों से बीजेपी की गवर्मेंट है चुकि आपकी पार्टी ने करने के प्रयास ही बहुत किये लेकिन आपकी नजर में कौन से शेत्र है जहां पर काम करना बाकी है और वो आवश्यक्ती है कौन सी शेत्र में काम करना बाकी और आवश्यक है वाली बात नहीं होती हर शेत्र में निरंतर काम होते रहना चाहिए और ऐसा नहीं है कि अभी कुछ परिशानिया है इसलिए मैं आ गया रही हूं क्या होता है परिवर्तन प्रकृति का नियम है आपने भी सुना होगा तो वो स्वास्ति शरीड रहेगा तो स्वास्ति समाज बनेगा तो स्वास्त पर मेरे धियान रहेगा जादा तोड़ा सा स्वास्ति के बाद दूसरे नंबर पर जो चीज आती है वह शिक्षा अगर एक शिक्षित शेत्र होगा तो वो खुदि प्रगदिशील से डव्लप्ड बन तो यह ऐसे समाज के निर्मान के लिए स्वास्त जरूरी हो शिक्षा और दूसरा मैं यहां देखती हूं कि नारी सशक्ति करण के लिए मैं सूच रही हूं कि मैं कुछ एफर्ट लगाऊं अब बात करूं मैं समाज की तो के कहाँ पर आपको चुकि आपने कहा कि लोगों ने आपको मर्टिवेट किया इंस्पायर किया तब आप इस दिशा में बढ़ रहे हैं वितावattform कर रहे हैं किन समाज का या किन लोगों का समर्थन आपको मिलने की उमीद है देखिए ऐसा किस स समाज से समर्थन जादा मिलेगा कम मिलेगा जैसा नहीं है सभी लोगों का बहुत अच्छा रिस्पॉंस है और सभी का समर्थन है मुझे रोजगार के लिए किस तरह के दरवाजे आप खोलेंगे किस तरह से काम आपके रहेंगे रोजगार के लिए अगर बात करें, तो जैसे अपना लगू द्योग निगम काम करता है, मेरा ही जो इखटा करना, महिलाएं हैं, महिलाओं में भी कुछ घरेलू महिलाएं हैं, जो जिस काम में एक्सपर्ट हैं, तो वो ऐसे छोटी-छोटी संस्था हैं बनाने का मेरा ऐसा प इस तरह के, कि वो यहीं पर उनका कुछ सीख के, टेक्निकल चीज़े सीख के, स्कील चीज़े सीख के, वो खुदी वेवसाय कर भी सके, क्योंकि बहुत सारी अपॉर्चनिटीज हैं, बस यहां पर जानकारी नहीं है, तो वो जागरुपता और जानकारी के लिए मैं प्रया होती है यहां पर, और सभी का समर्थन मुझे है, क्योंकि सभी चाहते भी हैं, क्योंकि सब एरिया मैंने गुंग लिया, छेओ मंडल में मैं गई हूँ, शेत्र में, इसलिए गई कि एक, आप तो चाह रहे हो आना, लेकिन भई, आपका शेत्र आपको चाह रहा है कि नहीं, यह पूरा परिवार जैसे ही है, और मुझे सब जगे बहुत पॉजिटिव साइंस मिले, परिया में अभी दो धड़े बन गए हैं, एक धड़ा, एक कारिकरताओं का संगठने ग्रूप है, सुनने में आ रहा है, देखने में भी आजाता है, गाहे वगाहे, कि वो अभी जो यह सब छोटी-छोटी बाते हैं, सर्वोपरी सब पार्टी ही देखते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, कि उनका वो विरोध है कुछ, बस हाँ, सोच अलग-अलग हो सकती इसके कारण है, बाकी यह शेत्र ऐसा है, कि सब पार्टी कारे करता, बहुत एक जोट हैं, सब एक सा परिवर्तन चाहता है, कि परिवर्तन हो, तो अच्छा होगा, और मैं अपना पूरा प्रयास भी करूगी, मैं अपने 100% भी देवने की कोशिश करूगी इस शेत्र के विकास के लिए, क्योंकि यह तो डॉक्टर सावर मेरा सपना था, अब भी साथ जरूर नहीं है, लेकिन ऊपर से तो वो भी सपोर्ट कर रहे हैं और देख रहे हैं, और confident नहीं होती तो मैं यह जो CV बनाया है यह मैं प्रस्तुती नहीं करती प्रस्तुत इसलिए नहीं करती कि देखिए पार्टी सर्व पर ही है मैं टिकेट लेके विदायक बन रही हूं नहीं बन रही हूं यह इससे फरक नहीं पड़ता यह पार्टी बननी चाहिए और संगठन को भी संगठन भी सेस करेगा उचित लगेगा तो देंगे टिकेट तो मैं व्यक्तिकत लाब के लिए हां नहीं आई हूं ऐसा कुछ भी नही बिल्कुल कोशिश करूँगी कि यह प्रूव भी तो करना होगा जो आपको भरोसा कर रही है जनता कि नहीं उन्होंने जो भरोसा किया वो सही था आपका अनुबह भी काफी अच्छा है और पार्टी आपने कहा कि भरपूर आपको समर्थन कारी करता दे रहे हैं जूरूर् आपका एक परिवार है और परिवार में आप कुछ चाह रहे हो और आपको जो भी वरिष्ट है उन्होंने वो नहीं दिया या नहीं दे पा रहे है तो आप गुस्सा होके घर तो नहीं छोड़ देते तो ऐसा ही है तो पार्टी का काम तो मैं करती रहूंगी यह सेकंडरी च नहीं है कि मैं MLA बनूँ मेरा देश सेवा का है टिकेट मिलती है तो मैं बड़े प्लेटफॉर्म पर बहुत अच्छी तरीके से सेवा कर सकती हूँ अधर्वाइस जो चोटे तरीके से जो मेरे से बन पड़ रहा है उतना तो मैं अभी कर रही हूँ वो तो चलता ही रहेगा आप हैं मारे साथ निश्ठा नागरमेम और आप पिछले वारा वर्शों से पिपरیا में डॉक्टरी में चिकेट्सा के शेत्र में काम कर रही हैं समाजिक कारियों में। शुलक अपनी चिकत्साएं सेवा दे रही है अलग-अलग आप शेत्रों में केमपेंग करती हैं और बीजेपी से इस बार के चुनाओं में दावेदारी पेश कर रही हैं आपने हमारी चर्चा सुनी सारे सवालों के जवाब आपने बहुत ही विनमरता से दिया कैसी लगी आपको ये खबर आपने में हमें समय दिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद